hello friends, आज मैं बात करने वाली हूँ Linea nigra के बारे में। तो hello friends, मैं हूँ प्रिया, स्वागत करती हूँ आपके अपने channel pregnancy tips with Priya में। फ्रेंड्स, pregnancy के टाइम पर हमारे टमी पर एक लाइन बनती है, कभी वो डार्क कलर की होती है, कभी वो लाइट ब्राउन कलर की होती है, जिसे Linea nigra भी कहते हैं। तो इसका क्या मतलब होता है वही मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो में, क्योंकि कई लोग इसको जेंडर प्रिडिक्शन के तौर पर भी देखते हैं और पुराने ज़माने में भी दादी नानी जो होती थी वो लाइन को देखकर भी बता देती थी कि घर में पल रहा शिशु क्या है, लड़की है या लड़का है। तो इसी बारे में आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आखिर ये Linea nigra होता क्या है। ये pregnancy के टाइम पर एक लाइन बनती है जो हमारी नाभि के ऊपर तक जाती है। ये कई लेडीज़ों में बनती भी है और कई लेडीज़ों में नहीं भी बनती है। नहीं भी बनती है का मतलब बहुत ना के बराबर, बहुत हल्की हल्की लाइट सी दिखेगी, लेकिन होती हर pregnancy के टाइम पर है। फ्रेंड्स, अब मैं बताती हूँ कि आखिर ये लाइन बनती क्यों है। हार्मोन चेंजेस की वजह से ये लाइन बनती है। हमारी बॉडी में एक हार्मोन होता है मेलानिन। अगर मेलानिन की मात्रा ज़्यादा होती है तो ये लाइन जो होती है वो डार्क दिखाई देती है, और अगर कम होती है तो ये लाइन ना ब्राउन कलर की दिखाई देती है, बहुत लाइट दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स, इस लाइन का सीधा सा मतलब यही है कि अगर आपकी बॉडी में मेलानिन हार्मोन की जो मात्रा है वो ज़्यादा है या कम है, तभी ये लाइन आपकी बॉडी में दिखेगी, और ज़्यादा कम के हिसाब से डार्क और लाइट भी दिख सकती है, ठीक है। बाकी इसका कोई रीज़न नहीं है, तो अगर किसी के है या नहीं है तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। ओके फ्रेंड्स, अब मैं बताती हूँ कि जो दादी नानी होती थी तो वो कैसे इस लाइन से पता करती थी कि आपके गर्भ में baby boy पल रहा है या बेबी गर्ल। फ्रेंड्स, इस लाइन को देखकर अगर ये लाइन ऊपर तक आ रही है और टेढ़ी मेढ़ी सी है, बीच में इधर झुकी हुई है उधर झुकी हुई है, तो ऐसा माना जाता है कि आपके गर्भ में बेबी गर्ल है। और अगर ये लाइन बिल्कुल सीधी बन रही है, नाभि के नीचे भी सीधी है और नाभि के ऊपर तक सीधी आई है, तो ऐसा माना जाता था कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु एक लड़का है। I hope friends ये वीडियो आपको कुछ इंटरेस्टिंग लगा हो और आपके लिए यूज़फुल भी रहा हो। अगर आपको थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल लगा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.